जिप्सम का प्रयोग करने से जो है उत्पादकता को काफ़ी फ़र्क पड़ता है, उत्पादकता ज़्यादा होती है। तो जिप्सम का उपयोग करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं और कैसे हमारे किसान भाई-बहन जो हैं वो जिप्सम के उपयोग से ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित हो सकते हैं, इसके बारे में आप थोड़ा विस्तार से बताइए।
जैसा मैंने बताया कि जिप्सम में कैल्शियम और गंधक होता है तो कैल्शियम लगभग 16 प्रतिशत होता है और गंधक की मात्रा 13 प्रतिशत होती है। और जिप्सम राजस्थान की दृष्टि से इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि राजस्थान में जिप्सम बहुतायत से पाया जाता है और बहुत ही सस्ता है अपने यहाँ पर ये। तो कैल्शियम और गंधक का जो योगदान है वो फ़सलों की उत्पादकता बढ़ाने में तो है ही, लेकिन उनकी गुणवत्ता बढ़ाने में भी है। आजकल हम देखते हैं बाज़ार में कि अच्छी क्वालिटी है, उपज की अच्छी गुणवत्ता है तो उसके दाम ज़्यादा मिलते हैं। तो उपज तो बढ़ती ही है, साथ में गुणवत्ता भी इसकी अच्छी होती है उपज की। तो इस कारण से तो कैल्शियम का एक फ़ायदा ये है कि कैल्शियम से जड़ों का विकास अच्छा होता है। और आप कहते हैं ना अपन सामान्य भाषा में, भाई इसकी तो जड़ें बहुत मज़बूत हैं।
मजबूत है।
तो जिस पौधे की जड़ें अच्छी प्रकार से विकसित होंगी तो वो क्या करता है कि पौधा नीचे ज़मीन में से पानी भी गहराई से सोख लेता है, पानी भी गहराई से प्राप्त कर लेता है और जो पानी के साथ मौजूद जो पोषक तत्व हैं उनको भी पौधे को उपलब्ध करा देती हैं जड़ें।
हम्म।
तो एक तो ये फ़ायदा होता है। और राजस्थान में क्या होता है, कभी-कभी बीच में सूखे की स्थिति भी आ जाती है, लेकिन जब जड़ें अच्छी तरह से विकसित होंगी तो सूखे का प्रभाव भी कम पड़ता है।
जी बिल्कुल।
तो इसलिए कैल्शियम का तो ये फ़ायदा होता है। और दूसरा, जैसे जहाँ तक गंधक की बात है तो गंधक के उपयोग से और ख़ासतौर से दलहनी फसलें हैं तो उनमें प्रोटीन की मात्रा बढ़ जाती है।
भरपूर होते हैं जी।
और आजकल आपको ध्यान में है जो तिलहनी फसलें हैं उनमें तेल की मात्रा, जैसे सोयाबीन है, अपने मूंगफली है, खरीफ में तिल की फसल है, तो उसमें तेल की मात्रा इसमें दानों में बढ़ जाती है और इनके दाने बहुत सुडौल और आकार भी बहुत अच्छा होता है, देखने में दाने बड़े आकर्षक लगते हैं। तो इस प्रकार से गंधक और कैल्शियम दोनों ही और इससे मिल जाते हैं जिप्सम के द्वारा।